आज का हमारा टॉपिक है समन। सबसे पहले समन में हम इंट्रो पढ़ेंगे इसका, उसके बाद हम पढ़ेंगे पर्पस ऑफ इशू समन, फिर समन बाय होम सर्व्ड, उसके बाद हम पढ़ेंगे एसेंशियल्स ऑफ समन, उसके बाद summon how served and conclusion. सबसे पहले intro and relevant provisions. There is no proper definition of summon in CrPc. One can understand it from light of different judgments of superior court. Summon की कोई डेफिनेशन CrPc में डिफाइन नहीं की गई, इस वजह से जो कोर्ट के ऑर्डर्स हैं और डिसीजंस वगैरह हैं उनसे हम इसकी डेफिनेशन अखज़ कर सकते हैं। रिलेवेंट प्रोविज़न CrPC का 68 है समन से रिलेटेड। समन की डेफिनेशन क्या होगी? It is an order of the court whereby notice for attendance of an accused or any person or any material relevant to the case. Summon court की तरफ से एक ऑर्डर है, विटनेस के लिए भी हो सकता है ये, और आईओस के लिए भी हो सकता है, एक्यूज्ड के लिए भी हो सकता है कि वो कोर्ट में डेट वगैरह उसमें डिफाइंड है, वाज़ेह है कि फ़लाने डेट पे आपने आना है और केस की सुनवाई होगी। नेसेसिटी ऑफ समन, समन क्यों ज़रूरी है? समन इसलिए ज़रूरी है कि natural principle of natural justice है, ऑडी एट्रम पेट्रम, कि किसी को भी सुने बगैर उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला नहीं होगा। इसको मद्देनज़र रखते हुए समन इशू किया जाता है कि किसी के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हो रही है तो उसके मौजूदगी में, उसकी गैर मौजूदगी में उसको सुने बगैर कोई फ़ैसला ना हो। Purpose of issue summon. First, to call accused before court, to call witness, to somebody directing him show cause, to call any inquiry team, to call for any document. Summon क्यों इशू किया जाता है? किसी एक्यूज्ड को बुलाने के लिए, किसी विटनेस को बुलाने के लिए, और किसी को शोकाज दिया हो उसको डायरेक्ट करने के लिए कि आपने आना है, अपने शोकाज का जवाब देना है। To call any inquiry team, कोई भी केस चल रहा है उससे महकमाना इंक्वायरी हो चुकी है उससे रिलेटेड, तो इंक्वायरी टीम को कोर्ट बुला सकती है कि आपने क्या इंक्वायरी की है और आपने किन नताइज पे आप पहुँचे हो। To call for any document, case से रिलेटेड कोई भी डॉक्यूमेंट हो तो कोर्ट मंगवा सकती है। समन्स बाय हुम सर्व्ड, कौन सर्व कर सकता है? आम प्रैक्टिस में तो पुलिस ऑफिसर और जो कोर्ट का अमला है, प्रोसेस सर्वर जिसको कहते हैं, आम रूटीन में तो ये दो ही करते हैं, लेकिन जो रूल में वाज़ेह है उसमें पुलिस ऑफिसर कर सकता है कोर्ट का अमला कर सकता है, पब्लिक सर्वेंट कर सकता है। पब्लिक सर्वेंट और गवर्नमेंट सर्वेंट ये दो एक टॉपिक है, दो अलग अलग चीज़ें हैं, इसको डिटेल्स में पढ़ेंगे हम आगे जाके। लेकिन पब्लिक सर्वेंट का ये मुराद है कि वो जो शख्स जो पब्लिक की खिदमत के लिए है वो पब्लिक सर्वेंट है। उसमें गवर्नमेंट मुलाजिम भी आते हैं और कुछ अलग भी इस शोबे से रिलेटेड आएंगे, उसको हम आगे जाके तफसील से पढ़ेंगे। फोर्थ है complainant and accused to his own witness. कोई एक्यूज्ड है जो अपनी सफाई के लिए कोई गवाह पेश करना चाहता है, उसको समन देंगे कि आप गवाह को लेकर आएँ। और जो कंप्लेनेंट है, जो उसने गवाह रखे हैं, आईओ है जो है उसने जो गवाह रखे हैं, आईओ मतलब कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, तो उनको भी समन देंगे कि आप अपने गवाह लेकर आएँ। Essentials of a summon. Summon जारी करते हुए किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। First of all written form में होना चाहिए और जिस कोर्ट से इशू हो रहा है वहाँ का स्टैंप लगा होना चाहिए, उसमें उस जज साहब के सिग्नल सिग्नेचर होनी चाहिए। Nature of offence must be mention, कि क्या जुर्म किया है वो मेंशन होना चाहिए। प्लेस ऑफ ऑफेंस, जुर्म कहाँ पर हुआ है वो इस पर मेंशन होना चाहिए। Time of commission of offence, किस टाइम ये हुआ है वो मेंशन होना चाहिए। Questions court is intent to ask, court जो जो सवाल पूछना चाह रही है एक्यूज से वो सारे सवाल उस पर वाज़ेह होने चाहिए। Date and time required to your appearance, किस दिन केस की सुनवाई होगी उसका डेट और टाइम होना चाहिए। अपीयर अलोन और विद काउंसल, ये भी इस पर लिखा होना चाहिए कि आप अकेले आएँ या अपने काउंसल के साथ आएँ। और नंबर टेन है not leaving any area without permission. Summon पर यह भी लिखा होना चाहिए कि अगर बंदे को पाबंद कर रहे हैं कि जब तक ये केस चल रहा है आप ये शहर नहीं छोड़ सकते या स्पेसिफिक एरिया से बाहर नहीं जा सकते, वो भी मेंशन होना ज़रूरी है। Name and place of court, जिस कोर्ट में केस चल रहा है, जहाँ पर इसको तलब किया जा रहा है समन के ज़रिए, उस कोर्ट का एड्रेस, नेम, कंप्लीट डिटेल्स होनी चाहिए। Summons how served, first personal service, second employee of company, third substituted service, fourth government employee, five outside local limits. First जो है पर्सनल सर्विस। पर्सनल सर्विस ये है कि जिसके ख़िलाफ़ समन है उसको बाय हैंड उस बंदे को दे दें, ये है पर्सनल सर्विस। सेकंड है employee of a company. Employee of a company, इसमें किसी भी कंपनी का मुलाजिम हो, उस मुलाजिम के ख़िलाफ़ अगर है तो कंपनी का जो हेड होगा, जो चेयरमैन होगा, उसके समन उसको देंगे कि आपका जो मुलाजिम है ये अदालत में फ़लानी डेट और फ़लानी तारीख को रिक्वायर्ड है।
उसके बाद थर्ड है सब्सटीट्यूटेड सर्विस। सब्सटीट्यूटेड सर्विस ये है जो मेन बंदा है जो नहीं आ रहा सामने या कुदरती तौर पे भी शहर से बाहर है, किसी काम से गया हुआ है, तो उसकी किसी एडल्ट फैमिली मेम्बर को दे के फ़ोटो कॉपी और उससे साइन वगैरह लेके कोर्ट में जमा करेंगे। ये होगा सब्सटीट्यूटेड सर्विस। फोर्थ होगा गवर्नमेंट एम्प्लॉय। कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी रिक्वायर्ड है तो समन जो है उसी डिपार्टमेंट के हेड को लिखेंगे कि आपका जो मुलाजिम है, सबॉर्डिनेट है, ये हमें फ़लाने डेट को कोर्ट में केस चल रहा है, इसकी हाज़िरी ज़रूरी है। फिफ्थ है आउटसाइड लोकल लिमिट्स। अगर ऐसा शख्स कोर्ट में रिक्वायर्ड है जो कोर्ट की लिमिट से बाहर है, केस कराची में चल रहा है और शख्स जो है लाहौर का रिहायशी है, तो ऐसी हालत में जो कोर्ट है वो मुतलका मजिस्ट्रेट को समन भेजेगा, वो मुतलका मजिस्ट्रेट जो है वो समन की तामील करवाएगा। कंक्लूजन। कंक्लूजन में वही जो शुरू में हमने जिक्र किया, Audi alteram patrem, it's natural justice, no one should be condemned unheard. किसी को भी सुने बगैर उसको हम मुलजिम करार, मुजरिम करार नहीं दे सकते। Summon is necessary to ensure presence of accused, witness etcetera. Summon जो है किसी भी एक्यूज्ड, किसी विटनेस, कोई भी डॉक्यूमेंट्स, कुछ भी ज़रूरत हो उसके लिए कोर्ट समन जारी कर सकती है। तो उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर पसंद आया। आगे के वीडियोस को ताकि आप अगली वीडियोस मिस ना करें, उसके लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हम मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस आपके सामने पेश कर सकें और आप इससे फ़ायदा उठा सकें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।